देखिए, if the mean of the observations, बेटा ये कुछ observation आपको देए, x, x plus 3, x plus 5, x plus 7, x plus 10, is 9, मतलब ये टोटल कितनी observation चेकरो, ये 1 है, जब कॉमा लग जाएगा ना, तो दूसरी observation है उसके बाद, ठीके, means the observations are separated by commas here, कॉमा से observation separated हैं, तो 1 observation, second observation, third, fourth, fifth, total 5 observation, observation, अब फिर से question बड़ी है, किर दो mean of the observations, ये रहीं observation is 9, याने कि किसकी बात कर रहा है, mean is 9, mean is 9, तो टोटल 5 observation का बड़ा mean कितना है, 9 है, ऐसा इनोंने बोला है, अब कुछन सुनो, किर दो mean of last 3 observation is, तो बड़ा चेकरो, last 3 observation कॉन कॉन सी, last 3 observation, कॉन कॉन सी, x plus 5, x plus 7, और x plus 10, देखो न, 1, 2, 3, ये ही तो last 3 observation है, तो last 3 observation का आपको क्या निकालना है, mean निकालना, लेकिन, last 3 observation का mean तो तब निकालोगे न, वटा जब ठीक observation आपको पता हूँ, आपको observation ही नहीं पता है, क्योंकि observation किसके terms में, x के terms में, चेक करीए, आपको दिखा रहा हूँ, देखो, देखो, फर्स्ट observation क्या है, x है, ठेक, ये फर्स्ट observation है, ठेक, सेकंड observation क्या है, चेक करीए, x plus 3 है, correct, थर्ड observation क्या है, बड़ा चेक करो, ना बेटा पहले x की value तो पता करो तब तो जाके आपको last की थ्री अफ्जरविशन पता चलेगी ना कौन सी थर्ड वाली फॉर्थ वाली और फिफ्ट वाली जो एक्स की value आएगी x फ्लस फाइफ करोगे तो फॉर्थ मिलेगी X plus 10 करोगे तो 5 मिलेगी जब आपको last three observation मिल जाए तो आप क्या करो last three observation का mean निकाल लो कैसे sum of last three observation divided by total number of observation total number of observation कितनी में जाएंगी 3 तो यह process है लेकिन X की value निकालने के लिए hint दिया हुआ है कैसे the mean of observation total five observation तो मीन कैसे निकालोगे बताओ मीन कैसे निकालते है मीन फाइव अब्दरविशन कैसे इकालोगे sum of observation divided by total number of observation अभी मैं five observation की बात करा हुआ हुआ है जो नहीं दिया है टोटल five observation का भी ने तो mean is supposed to sum of all observation because your first observation x a plus second कितनी x plus 3 a plus 3rd कितनी x plus 5 plus 4th कितनी x plus 7 plus 5th कितनी x plus 10 divided by कितना हो जाएगा बताईए five हो जाएगा yes or no अब next देखो जाएगा mean कितना है mean कितना है 9 तो mean यहाँ पर 9 हमने लिख दिया इस इक्वल्स तो अब इसको solve कर लो यह क्या कि है मैंने sum of total five observation कर दिया ना सबको add कर दिया ठीक ना x plus x plus 3 plus x plus 5 plus x plus 7 plus x plus 10 करें तो कितने एक्सेस में 1 x 2 x 3 x 4 x 5 x तो x plus x plus x total कितने होगे 5 x और numbers को numbers के साथ add कर लिजे 3 plus 5 8 8 7 15 15 15 lesson कितना हो जाएगा 25 ओके यह लीचे और अपॉन में कितना है फाइव है तो यहां से क्या हो जाएगा आपके पास 9 इस इक्वल्स टू ना ध्यान दे students यह दिखी यहां से बेटा 5 common ले लो यह बच्चे नहीं solve कर पाते हैं पता नहीं क्यों यह देखी 5 x plus 25 लिखा हुआ है यहां से आप 5 common लिजे ना कैसे 5 x का मतलब क्या होता है 5 x x plus 25 का मतलब क्या होता है फाइव इंटू 5 यह फरस्टर में यह से केंड़ में फरस्टर में सब्सक्राइब यहां सब्सक्राइब लोगे तो क्या बच जाएगा अंदर यहां बचेगा एक्स और प्लस 25 में से 5 चला गया कितना बचाइब अपन में क्या है 5 common लेने के बाद इस वाइव को ऐसा मत कार देना 25 से जब तक कॉमन नहीं लोगे तब तक नहीं काट होगे क्य 5x plus 25 means 5x plus 25 is whole divided by 5 यह है तो 5 से 5 यहां cancel हो जाएगा नेक्स स्टेप में 9 is equals to कितना हो जाएगा x plus 5 ओके नो बेटा 9 अगर x plus 5 के एकवल है इसका मतलब क्या है कि x plus 5 भी किसके क्वल है 9 के अब 5 उदर जाएगा तो क्या हो जाएगा x का वलू किया जाएगा 9-5 that is what 4 लिचे x का वलु आ गया बेडा चेक एक्रोट आज़ रहा जब x का वलू आ गया तो 1st Observation कितनी हो जाएगी x थी और x का वलू कितना है 4 तो 1st Observation हो गई 4 2nd Observation कि यह च्छ प्लस 3 यहां गया 4 प्लस 3 7 ठीक है 3rd Observation x का वलू कितना है 4 4 plus 5 कितना हो जाएगा 9 ठीक है 4th observation X plus 7 यहने कि 4 plus 7 कितना हो जाएगा 11 ठीक next observation 4 plus 10 कितना हो जाएगा 14 नीचे को डाउटे पताई है एक्स का बलू आ गया अब मीन आफ लास्टी observation निकाल लीचे क्या calculate करेंगे मीन ओफ लास्ट ट्री अब दर विशन स्टीन लास्टी observations का मीन निकालेगे लास्टी observation बेटा कौन से दिख रही है 9 11 14 तीनों को याट कर दीजेए यहने कि 9 9 plus 11 plus 14 divided by the observation 1 2 3 the total number of observation between 3 sum of all observation divided by total number of total number of observation region take tonic जाले कितना आजाएगा देखो ना कितना जाएगा चक्रों फोर प्लस फाइफ फाइफ प्लस नाइन इतना वहता है 14 के रिवन जाएगा तो वन दो टू ब्लस वन सिर्टि फोर बैंट यस रो बताई है जिक अपके अगरेंगे 34 को थी से डिवाइड लगाई यह क्यों सर क्योंकि बटा यह तो मीन दिया लास्टी ऑफ़वेशन का आंसर में यह मिक्स फ्रेक्शन में दिया हुआ है ना तो कितने दाइग जाएगा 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 थी बं आंसर थी 4-3 का में वनने कितना है 11 venir 11 hole 11 hole 1 by 3 गेळी ज बटाया सीतुरी तो 11 hole फिर 1 by 3.1 one roll by three 11 hole one by three looking up us 3 go 11 step 10 interfere modifier away 3 into 11 and 33 plus 134 by three 11 hole 1 by 3 hasret given in the option yes sir options see is the correct option को डाउट ने पताइए कर लीचे